येस मैम, येस मैम, थैंक यू, थैंक यू बरी मच्च, नो वेकिन्सी. हाई प्रिया, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग पापा, क्या चल रहा है बेटा, ओ, वही वेकंसी अपॉन्मेंट्स, एड्स तो बहुत है पर वेकंसी एक भी नहीं है, आरे यह तो बहुत अच्छी बात है, क्या, हाँ, अब तुम्हें जॉब करने की क्या जरूरत है, एलल भी कर लिया बहुत है, पापा मुझे यह प्रोफेशन बहुत पसंद है, एक दो साल प्राक्टिस कर लोगी, तो कुछ सीखने को मिलेगा, अच्छा, तो लाओ, मैं भी तुम्हारे हेल्प कर देता हूँ, एक दो फोन, अप, येस माम, चल्दी आ बेटा, ब्रेकफास आज की टाइम्स में असिस्टेंट की पोस्ट के लिए फोन किया है, जी, लिसन माम, इफ यू आर इंट्रस्टेट, यू आर मोस्ट वल्कम, थांक यू सर, प्लीज नोट दान माइड्रेस, यह सर, हाउस नमबर थैटीन, साइनगर, सेंट मेरी रोल, ओकी, मैं सारे दस बज जाओंगी, थैंक यू बेरी मच, बाबाइ, बंटी, जी साब, घर की साफ सफाई की क्या पोजिशन है, साब दो बाफटके भी माँ चुका हूँ, ऐसा करो के दो बार पोचा और दो बार फटका और मारो, साब आज कुछ ते बार है, यहां बहुत बड़ा क्लाइंट है, आ कित चली एंगे बीदा फुल बन के, कुड़ी बदा मी रंगी, हाल तेरा पुछ पुछ ठक गया मैं, अरे काँ वे धूर दो नी अलो, हाँ भाई, राकेश बोल रहा हूँ, बहुत तेम लगा दिया फोन उठाने में, अरे यार फोन मिले तो उठाओ न, यहां कौन सी चीज कहां पड़ी होती है पता ही नहीं चलता, तुझे भी बोला था एक नौकरानी ढूणने को, तू ढूण पाया, राज मेरे लिए नौकरानी ढूणना कोई मुश्किल काम नहीं है यार, लेकिन जब मैं उन्हें बताता हूँ कि तूम बैचलर हो, अकेले रहते हो, तो बैयों भाग जाती है, हाँ हाँ, जैसे ही वो आएंगी, मैं उन पर तूट पड़ूँगा, अबे बैचलर हूँ तो इसका मतला नौकर नौकरानी नहीं मिलेगी मुझे, मैंने यही तो बताने के लिए फोन किया है, कि एक बाई के साथ मेरी बात हो गई है, अबे कहा है वो, दस साड़े दस बच तक तेरे पास पहुंच जाएगी, और सुन, लड़की पड़ी लिखी है, तेरे घर के कामकाज के अलावा तेरे कुछ बेटन कर लेगी? अब जल्दी भेजना बहुत परेशान हूं, समझ में नहीं आ रहा मैं, अरे आ रही है भाई, आ रही है, है फिशन, तुन्हें कभी फोम वाली चाय पीए? नहीं, मैंने अभी बनाई है, आजा, पी ले, यह रिलाइची वाली चाय तो बहुत बार पर यह फोम वाली चाय? हाँ, यहाँ तो सारे कार एक जैसे हैं, मैं कैसे टून्डूंगी? हलो? हलो शार्मा जी, हाओ डू चू डू? शार्मा जी, यह कहाँ पेश दिया आपने? यहाँ तो मैं खुद गैब हो जाऊंगी कार के माली को कैसे टून्डूंगी? तुम अभी तक महा नहीं पहुँची? मैंने तुमें एड्रेस भी लिखवाया था? वो मैरे नहीं लिखा, मैंने सोचा दो चार कार होंगे टून्डूंगी? पर यहाँ तो सारे एक जैसे हैं शार्मा जी? अच्छा ध्यान से सुनो, वहाँ एक साई बाबा का मंदिर है, वो तो पीछे है? उस मंदिर के आगे पहली लेफ्ट गली में जाओ, और जैसे ही तुम वहाँ बोग्जोंगी, समझगी, बस फाइब मिनिट मैं पहुँच रही हूँ, हलो, बस बस, कितना हुआ? बीस बाबा, आज पहली बार इंटिव्यू के लिए जा रही हूँ, मुझे विश्वास है कि आज मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, क्यूंकि इंटिव्यू से पहले आपके दर्शन हो गए है, हाई हाई कारका नंबर तो पूछा ही नहीं, हलो, हलो, शार्मा जी, हाओ डू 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 अब कारका नंबर नी बता तो मैं कौन से कार में जाओ, अरे तुम पूरी बात सुनती कहा हूँ, पहले ही फोन करकर देती हो, अब ध्यान से सुनो, बंगला नंबर 30, सामजगी, सामजगी, हाँ, 13 मतलब 13, अंग्रेची आती है मुझे, आप तो नोगनी मिली क्या मिली, 13, 13 अरे, हाउस नमबर क्या था, पेपर तुम्हें घर पे बूलाई, 30 प्रिया सक्सेना, प्रिया सक्सेना, प्रिया सक्सेना, यस, सुबह फोन पे बात हुई थी, क्या बात हुई थी, जॉब के लिए, जॉब, हाँ, हाँ, जॉब, तुम ही हो वो जॉब के लिए, जी, तुमको मालूम है न, क्या-क्या करना है, ये सब, वाटेवर यू से, गुट, एक कब चाय बना दो, क्या हुआ, चाय बनानी नहीं आती, जी आती है न, तो किचिन, वो रहा, जाओ, रहने दीजे, बाद में कर लेना, जी, बाद में कर लेना, अराम से, तो आपको काम करने का कितना एक्सपीरेंस है, लो जी, एक्सपीरेंस की क्या बात कारते हूं, मैं तो सालों से यही काम कार रही हूं, मेरे माँ बाप भी यही काम कारते थे, हमारा तो जी, खांदानी पेशा है, इसका मतलब आपको कुछ समझाने की जरुवत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल नहीं जी, वैसे आपके कार में और कौन कौन है, बस मैं और ये बंटी, और आपके बीबी बच्चे, जी मैं अभी तक कुवारा हूं, बेरी गुद, कुवारे और छड़े लोगों के कार में काम करने में मुझे बड़ा मजा आता है, बह यहां भी आते होती है ना, खट बड़, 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 आती राती है, मैं बाद बोर हो जाती हूं, आपने अची चाह बना क्वालिफिकेशन इतनी अच्छी और आप फिर भी ये जॉब करना चाहती है। सर मेरी नजर में कोई जॉब छोटा नहीं है और आपके अंदर काम करना तो मेरे लिए बहुत बड़ा ओनर है और मुझे आपसे बहुत कुछ सिखने को मिलेगा। ठीक है अगर आपको फिर भी ये काम करना है तो करिए लेकिन जी मैं आपको एक हजार पांट सो रुपया पर महीने तंखा दे सकता हूँ। एक हजार पांट सो लेकिन आपने तो आड में तीन हजार रुपय लेखे थे। एड? जरा सोचिये सर इतने बड़े लॉयर की सेकरेटरी लॉयर? मेरा मतलब है बैरिस्टर इतने बड़े बैरिस्टर की सेकरेटरी और सिर्फ पंद्रा सो रुपय तंखा। अरे मैं तो मजाग कर रहा हूँ। मैंने क्या लिखा था एड में? तीन हजार ना? मैं आपको तीन हजार ही दूंगा। तो मैं फिक्स? जी आप फिक्स, नौकरी फिक्स, हम सब फिक्स। थांक्यू सुमाच सूर। अरे क्या बाद। थांक्यू। अब मैं चलू? सुनो, सुबह की चाय मैं नौबजी भी होँगा। ओके सा, मैं पॉने नौबजी पॉन जाओंगी। क्या बात है। भाई। लोजी मेरी तरब से नौकरी पकी। मैं आपके यहां काम करूंगी और पगार लूंगी पूरे डेढ़ हजार पे। एक रप्या भी कम नहीं। तुमसों डेढ़ हजार में काम करोगी। लोजी, आपके कवमे कारने के लिए काम ही क्या है। नहीं, तुम घर का काम क्यों करोगी, उसके लिए बंटी है ना? बंटी मेरा काम करेगा! नहीं देखो, ना तो बंटी तुम्हारा काम करेगा और नहीं तुम बंटी का काम करोगी फेर ठीक है? पर एक बात और कां मैं सुबह 7 बज़े से लेके रात के न मुझे ता क्रूंगी चोंगी बेड रूम में और किसके अपने और किसके सोने के लिए मुझे लग कमरा देना पड़ने मैं किचन या बालकणी में चट्टाइब मतलब तुम यही रहोगी हाइँ हाइँ आपके यहाँ काम करूंगी तुम्हारा इंतजाम कर दूंगा मैं हाइँ हाइँ शर्मनी आती है आपको आप एक लड़की को लड़के की साथ रहने के लिए कह रहे हो नबाल गोंपार तो केस भी नहीं होता वह क्या बात है I'm really impressed तुम्हें कानून की कितनी जानकारी है ऐसे ही टैलेंट की तलाश में था मैं अब तुम घर जाओ और सामान लेकर आओ तुम्हारे कमरे का इंतजाम हो जाएगा लोजी मैं यू गई और यू आई है जी थैंक यू एजी फिर चाता